सदन एक मंदिर की तरह है और यहाँ पे लोग माइक को तोड़ रहे हैं। माइक मतलब तोड़ा गया है और वहाँ पर शब्द भी इन लोग के द्वारा बोला गया है। इन लोग का चाचा भतीजा का एकदम अच्छा है और बढ़िया सरकार चल रही है महागठबंधन की और ये मजबूती के साथ चलेगी भी।
बिहार विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है और उसी दरमियान सदन के अंदर जो चीज़ें घटित हुई और कार्रवाई किया गया, उसके बाद तमाम जो बीजेपी के विधायक हैं वो पोर्टिको एरिया में लगातार धरने पर बैठे हैं और ज़ोरदार तरीके से नारेबाजी कर रहे हैं। हालांकि जो सदन की कार्रवाई है वो ख़त्म हुई है और तमाम जो सत्ता पक्ष के विधायक हैं वो बाहर निकल रहे हैं। हमारे साथ राजद की ही विधायिका हैं मंजू जी, इनसे बात करेंगे। कैसे देख रही हैं सदन के अंदर माइक तोड़े जा रहे हैं, अमर्यादित शब्दों का प्रयोग भी हो रहा है, क्या ऐसे चलेगा सदन?
देखिए, ये सब बहुत गलत बात है। बताइए, सदन एक मंदिर की तरह है और यहाँ पे लोग माइक को तोड़ रहे हैं और जनहित में जितने भी लोग, जो भी विधायकगण यहाँ पे जीत के आए हैं, बताइए ना प्रश्न काल चल चलने दिया जाता है, ना शून्य काल चलने दिया जाता है। बता दीजिए ना तारांकित प्रश्न होते हैं और इन लोग हंगामा इतना करते हैं कि मतलब सदन नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। क्यों नहीं है? इतना अच्छी सरकार है, महागठबंधन की सरकार हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के नेतृत्व में चल रही है, लोगों को रोजगार मिल रहा है, सारा चीज़ तो अच्छा हो रहा है। लेकिन यहाँ पर ये लोग हैं, सिर्फ इन लोग को विपक्ष है तो सिर्फ हंगामा करना है, जनहित में तो कार्य नहीं करना है। अब इन लोग को भी जवाब जनता देगी।
सदन के अंदर क्या गाली गलौज, अमर्यादित शब्दों का प्रयोग होना एक परिचलन हो गया है?
नहीं नहीं, देखिए, ये जो भी मतलब है, जो विपक्ष है उसको समझना चाहिए, हैं? लेकिन वो लोग समझ नहीं रहे हैं, वो लोग माइक तोड़ रहे हैं। बताइए, अरे जनहित का
पासवान ने कहा कि माइक मैंने तोड़ा ही नहीं।
नहीं नहीं, वो तो देखने की चीज़ है।
एक तरफा कार्रवाई की गई है।
नहीं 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 नहीं, माइक मतलब तोड़ा गया है और वहाँ पर शब्द भी इन लोग के द्वारा बोला गया है और हमारी सरकार अग्रणी है, अच्छा कार्य कर रही है, गरीबों के विषय में कर रही हैं और जनहित के विषय में सोच रही हैं।
नारेबाजी हो रही है, नारा तो सुना ही होगा, 600 600 करोड़ की चोरी का जवाब।
नहीं नहीं, देखिए, जो कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, ये एकदम गलत बात है, मैं इसका विरोध करती हूँ।
चाचा भतीजा के
नहीं नहीं, वो तो देखिए अब जो भी है, लेकिन इन लोग का चाचा भतीजा का एकदम अच्छा है और बढ़िया सरकार चल रही है महागठबंधन की और ये मजबूती के साथ चलेगी भी।
तो आपने सुना राजद की विधायिका मंजू अग्रवाल को साफ तौर पर कहती नजर आ रही हैं कि चाचा भतीजे की जोड़ी अच्छी है और सरकार अभी चलेगी। खैर, मगर नाराज़गी बीजेपी के विधायकों का साफ तौर पर आप पोर्टिको एरिया में देख सकते हैं, धरने पर बैठे हैं और पुरजोर तरीके से नारेबाजी कर रहे हैं। कैमरा पर्सन मदन के साथ मैं वसीम, पटना।